हेलो दोस्तों, मैं इमराना और वेलकम करती हूँ आपका अपने YouTube channel Meer home kitchen में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी मिठाई झटपट और आसान तरीके से बनाकर तैयार कर सकते हैं। कम बजट में भी आप इस मिठाई को ढेर सारी बना सकते हैं और अपनी फैमिली मेम्बर के साथ ढेर सारा एंजॉय पा सकते हैं। अगर आप भी कम बजट में कुछ अच्छी मिठाई बनाना चाहते हैं तो आपके ये वीडियो बहुत काम आएगी। वीडियो को पूरा वॉच करें, इसकी बिल्कुल ना करें। तो चलिए फिर आज की ये मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हमें यहाँ ब्रेड चाहिए। यहाँ मैंने वाइट ब्रेड लिए हैं, आप इसकी जगह ब्राउन ब्रेड, आटा ब्रेड जो भी आपके पास है आप वही ले लीजिए, उसी से इस मिठाई को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब मैंने यहाँ लिया है एक गिलास। आपके पास कटर, कटोरी, गिलास जो भी है आप वही ले लीजिए, बस ध्यान रहे कि साइज़ थोड़ा छोटा हो, बहुत ज़्यादा बड़ा साइज़ ना हो, और उसी से आप इन ब्रेड को कट कर लीजिए। तो यहाँ देख सकते हैं, और ये देखिए हमारे जो पूरे ब्रेड हैं वो कट कर तैयार हो चुके हैं। और यहाँ मुझे पूरा एक ब्रेड का पैकेट लगा है, जो बड़ा ब्रेड का पैकेट होता है, मैंने उस पूरे पैकेट की कटिंग की है। अब ये देखिए हमारे कितने सारे ब्रेड बचे हैं। आप क्या सोचेंगे, यही सोचेंगे कि ये जो ब्रेड हैं ये वेस्ट हो गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। या तो आप इनका ब्रेड क्रम्ब बना सकते हैं, और अगर आप वो नहीं बना सकते या नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इनकी कोई मिठाई बना लीजिए। मैं भी इनकी मिठाई बनाने वाली हूँ, तो अभी मैं इन्हें पैकेट में ऐसे ही बंद करके रख दूँगी। कल या फिर परसों मैं इनकी मिठाई बनाऊँगी और वो रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। चलिए अब हम लेंगे एक मिक्सिंग बाउल और उसमें डाल देते हैं हम malai. तो ये वही malai है जो हम दूध गर्म करके और ठंडा करके फ्रिज में रख देते हैं ना, तो उसमें एक मोटी सी ना malai आ जाती है। तो बस आपको वही लेनी है, और अगर आपके पास वो malai नहीं है तो आप फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और malai भी आपको फ्रेश ही लेनी है, ऐसा नहीं कि चार पाँच दिन पहले रखी हुई थी वो ले ली, ऐसा नहीं करना। या तो आपको फ्रेश क्रीम या फिर फ्रेश malai ही लेनी है, जैसे सुबह उतारी है तो आप उसी का यूज़ कर सकते हैं। और इसमें डाल देते हैं हम चार से पाँच चम्मच milk powder और चार से पाँच चम्मच ही हम यहाँ कोकोनट पाउडर लेंगे। थोड़े से मैंने यहाँ काजू बादाम गार्निशिंग के लिए कटिंग करके रखे थे, उसी में से हम थोड़े इसमें डाल देते हैं, थोड़े से गार्निशिंग के लिए रख लेते हैं। और अगर आपको कोकोनट पाउडर पसंद नहीं है तो आप थोड़ा सा ड्राई फ्रूट और ऐड कर सकते हैं, और कोकोनट पाउडर जो है उसे आप स्किप कर सकते हैं। और चलिए इसे हम मिक्स कर लेते हैं। इसमें हम कोई चीनी या फिर बूरा वगैरह कुछ नहीं ऐड करेंगे, क्योंकि milk powder खुद से मीठा होता है। और ये जो malai है ना, ये थोड़ी सी ना फीकी ही अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा मीठा नहीं करना हमें। और इसमें हम चार से पाँच चम्मच दूध ऐड करेंगे, और आपको ना एक एक चम्मच करके ही डालना है, सारा एक साथ नहीं डालना। अगर सारा एक साथ डाल दिया तो ये पतला भी हो सकता है। तो चलिए आप देख सकते हैं malai जो है हमारी बनकर तैयार है। अब हमें इसके लिए chasni तैयार करनी है, तो आप आधा कटोरी चीनी लेकर आधा कटोरी पानी डाल दीजिए और उसे अच्छे से पका लीजिए।
और वैसे हमें जो एक या दो तार की chasni नहीं बनानी, बस पतली सी ही chasni बनानी है। बस चीनी अच्छे से घुल जाए उतनी ही पकानी है। लेकिन यहाँ मुझे chasni पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरे पास ना chasni पहले ही रखी हुई थी। मैंने ना जलेबी बनाई थी तो उसकी chasni है। वैसे भी हम जलेबी या फिर गुलाब जामुन जब भी कोई ऐसी चीज़ बनाते हैं ना तो chasni पूरी नहीं ख़त्म होती है। जो गुलाब जामुन होते हैं और जलेबी होती है वो तो हम खा लेते हैं, लेकिन chasni का तो हम कोई यूज़ नहीं कर सकते। पर हम इस chasni को यूज़ करके कोई दूसरी मिठाई ज़रूर बना सकते हैं। तो इस chasni को मैंने इस भगोने में डाल दिया है क्योंकि ये जो chasni है मैंने डब्बे में करके फ्रिज में रख दी थी तो ये काफ़ी जमी जमी सी हो गई है। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं। और जो जलेबी की chasni होती है वो थोड़ी गाढ़ी होती है और यहाँ हमें थोड़ी सी पतली chasni का यूज़ करना है। जैसे हम गुलाब जामुन के लिए chasni बनाते हैं ना, बस ऐसी हमें इसमें chasni चाहिए। तो हमने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और चलिए अब हम इसे गैस पर रख देते हैं और हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, बस ये जो हमने पानी डाला है ना बस इसे पकाना है। तो चलिए इसे रख दिया है अब हमने गैस पर और गैस का फ्लेम हमें यहाँ स्लो रखना है और अभी हम इसे पकने देते हैं और पकने के लिए इसे छोड़ देते हैं। बस एक से दो उबाल आने देना है हमें, बहुत ज़्यादा इस chasni को नहीं पकाना। अब जब तक इसमें उबाल आएगा तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो चलिए गैस पर हमने यहाँ एक तवा रख दिया है। बहुत थोड़ा सा मैं यहाँ देसी घी लगाऊंगी और ये जो हमने ब्रेड की कटिंग करके रखी तवे पर रख देते हैं। एक साइड से तो हमने घी लगा लिया था, दूसरी साइड से भी हम थोड़ा थोड़ा सा ऐसे ही घी लगा लेते हैं और बहुत ज़्यादा घी नहीं लगाना, बस इन्हें क्रिस्पी और करारे होने तक इन्हें हमें सेक लेना है। इनमें थोड़ा सा घी का फ्लेवर भी आ जाएगा। और चलिए इन्हें हम सेकने देते हैं, तब तक हम अपनी chasni देख लेते हैं। और ये देखिए chasni में एक से दो उबाल आ चुका है। बस हमें इस chasni को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, इसे उतार लेते हैं। और ये देखिए जब तक हमारे जो ब्रेड हैं वो अच्छे से सिक चुके हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं और ये काफ़ी ना क्रिस्पी हो गए हैं। अब इसी तरीके से हमें सारे ब्रेड जो हैं जितने भी हमने कटिंग करके रखे थे सभी को हमें इसी तरीके से क्रिस्पी और करारे करने हैं। इससे हमारी जो मिठाई है वो बहुत टेस्टी बनेगी, घी से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और ये बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होगी। और ये देखिए हमारी जो सारे ब्रेड हैं वो हमने अच्छे से सेक लिए हैं। अब चलिए हमने जो ये malai बनाकर रखी थी इसे हम एक ब्रेड उठाएंगे और इस पे हम अच्छे से इसे फैला देंगे। अच्छे से लगाना है, कंजूसी बिल्कुल नहीं करनी क्योंकि हमने काफ़ी सारी malai बना के रखी थी तो हमें अच्छे से ही लगानी है। जब हम इस malai को अच्छे से लगाएंगे तभी हमारी जो मिठाई है उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। जब एक बार आप इस मिठाई को बनाकर किसी को भी खिलाएंगे तो यकीन मानिए कोई यकीन ही नहीं कर पाएगा कि ये मिठाई आपने ब्रेड से बनाई है। टेस्ट बहुत अमेजिंग होता है।
तो चलिए अब हमारी इधर chasni भी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। इस chasni को मैंने एक थाली में कर लिया है ताकि हमारी जो ब्रेड है इनमें इस chasni को लगाना आसान हो जाए। तो अब हम एक ब्रेड पीस उठाएंगे, chasni में डिप करेंगे और यहाँ मैंने कोकोनट पाउडर लिया है, इसमें इसे अच्छे से कोट करेंगे और बस इसी तरीके से सारी मिठाई बनाकर तैयार कर लेनी है। हम जो इस पर कोकोनट पाउडर लगा रहे हैं इससे जो है हमारी मिठाई की लुकिंग बहुत अच्छी आती है। तो चलिए हमारी सारी मिठाइयाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इन्हें हम सजा देते हैं ड्राई फ्रूट से। तो यहाँ आपकी अपनी चॉइस है, आप इन्हें ड्राई फ्रूट से भी सजा सकते हैं, आप इन पे चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं, आपकी जैसी मर्जी चाहे आप ऐसे कर सकते हैं। आप जैसे मर्जी चाहे सजाएं, बस देखने में अच्छी लगनी चाहिए। और ये देखिए हमारी जो मिठाई है ना वो देखने में कितनी अच्छी लग रही है। थोड़ा सा मेरे पास ग्रीन सूखा नारियल था, उसे भी मैं लगा देती हूँ और इससे इस मिठाई का लुक देखिए बहुत ही अमेजिंग लग रही है ना। कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? आई होप आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को like share and subscribe. Thanks for watching. फिर मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.